हाय दोस्तों, Property Gurukul चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये चैनल आपको Real Estate में एक्सपर्ट एडवाइस के साथ साथ Real Estate में ट्रेनिंग देता है, फाइनेंशियल एजुकेशन के ऊपर बात करता है। और मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate books का author and motivational speaker. आज का टॉपिक comfort zone के लेके लिए है। मैंने दो एरो मार्क किए, एक एरो comfort zone में जा रहा है और एक एरो comfort zone के बाहर जा रहा है। हमने कौन से जोन में रहना है, कौन से जोन में रहते हैं, कौन से जोन में रहना चाहते हैं, उसके ऊपर बात करें। दोस्तों, comfort zone का मतलब, पहले तो comfort zone का मतलब समझ लो। इसका मतलब होता है सुविधा के अनुसार, जो आपके पास सहूलतें हैं उसके उसके अनुसार रहना। गर्मी पड़ रही है, बंदे एसी में रह रहे हैं, comfort zone में रह रहे हैं। कई बंदे मजदूर हैं, कोई काम कर रहे हैं, हार्ड वर्क कर रहे हैं, वो बाहर निकले काम कर रहे हैं, तो वो comfort zone से बाहर है। इसी तरीके से हम बिजनेस में भी comfort zone में भी रहते हैं, comfort zone के बाहर भी रहते हैं। अब एक बात सुन समझ के चलो, दो दोस्त बातें कर रहे हैं, बरसात हो रही है, बहुत बढ़िया मौसम हुआ हुआ है, और एक दोस्त कहता है यार क्या मौसम है आज, चाय हो जाए, पकौड़े हो जाए, क्या मज़ा है। वो बंदा बात कौन कर रहा है? जो सैलरीड पर्सन है। लेकिन जो आदमी सैलरीड पर्सन के साथ वो बैठा है, उसके पास कमीशन वाला बैठा है, सैलरी वर्सेस कमीशन, इसको कभी भी ये चीज़ लुभाएगी नहीं, क्योंकि इसको पता है कि यदि मैं काम करूंगा तो मेरे को पैसे मिलेंगे। जबकि सैलरी बंदे को पता है कि मैं काम पर नहीं भी जाऊंगा तो भी चल जाएगा। सैलरीड पर्सन के कई बार घर में भी ऐसे प्रोग्राम बन जाते हैं कि यार आज मौसम अच्छा है, आज ये चीज़ एंजॉय करते हैं, ये चीज़ एंजॉय करते हैं, वो छुट्टी कर लेता है। लेकिन जो आदमी कमीशन पे काम कर रहा है वो आदमी कभी भी छुट्टी नहीं कर सकता। सो हमने comfort zone से निकल के ये कहा, comfort zone से उल्ट क्या है, पेन वाला या ग्रीफ वाला, जो मतलब जो जिसमें हार्ड वर्क वाला है। तो ये कहा जाता है नो पेन नो गेन, ये तो कहा जाता है ना, यदि आप पेन नहीं लोगे तो गेन कैसे होगा। यही Real Estate में है, यदि आप ज़्यादा मेहनत करोगे, पेन ज़्यादा लोगे, comfort zone से बाहर चलोगे, तो आप डेफिनेटली बहुत कुछ कर सकते हो, क्योंकि आपके ऊपर कमीशन वाला ही है, मैं कमीशन का है, कमीशन का कमीशन का मतलब है आप जितना काम करोगे आपको उतने पैसे मिल रहे हैं। यदि ये कंफर्म हो जाए कि मैं चाहे आज घर में बैठ जाऊं, चाहे मैं ड्यूटी पे चले जाऊं, मेरे तनख्वाह नहीं कटेगी, तो आदमी थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है वो। तो हमने रिलैक्स नहीं होना। यदि हम ज़िंदगी में रिलैक्स होते हैं तो हमारा जो ग्रोथ है वो रुक जाती है।
सैलरीड पर्सन है जो, इसीलिए तो कभी अपनी ज़िंदगी में अपनी मर्जी का घर नहीं ले सकते, मर्जी की कार नहीं ले सकते, मर्जी से अपने बच्चों को स्कूल में नहीं पढ़ा सकते, मर्जी के वर्ल्ड टूर नहीं ले सकते, मर्जी से five star hotel, seven star hotel में नहीं जा सकते। तो क्यों? क्योंकि वो कहीं ना कहीं समझौता कर लेते हैं। जिस दिन बरसात हुई तो घर पे रुक गए, जिस दिन जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ी उस दिन घर पे रुक गए, जिस दिन बहुत ज़्यादा सर्दी हुई उस दिन घर पे रुक गए। जबकि ये आदमी कभी नहीं रुकता, ये नदी की तरह निरंतर चलता है, निरंतर चलता है, चलता है, चलता है, चलता रहता है। सो ये हमने देखना है कि हमने कंफर्ट जोन के आउट जाना है या कंफर्ट जोन से के अंदर जाना है या बाहर जाना है। कंफर्ट जोन के अंदर जाओगे तो आपकी ग्रोथ रुक जाएगी, और यदि कंफर्ट जोन से बाहर जाओगे तो आपकी ग्रोथ जो बढ़ जाएगी। जो बैंकों में काम करते हैं, जो बैंक बैंकों में एम्प्लाई हैं या एल आई सी में बड़े बड़े दफ्तरों में एम्प्लाई हैं, वो ऑफिस वालों ने एम्प्लाई को कंफर्ट जोन में रखा हुआ है। मतलब गर्मी में एसी चलते हैं, सर्दियों में हीटर चलते हैं। वो क्यों? क्योंकि वो उनसे मैक्सिमम काम लेना चाहते हैं। कंफर्ट जोन का मतलब ये नहीं कि आज हम यहाँ कोई अपना काम कर रहे हैं और हमें पसीना आ रहा है, पंखी हाथ से जोड़ रहे हैं, ये नहीं। तो इसका मतलब ये है, वो हमें, वो जो बैंक वाले हैं या कोई प्राइवेट अदारे हैं जो एसी लगा के रखते हैं, वो एम्प्लाई को कंफर्ट जोन में इसलिए रखते हैं कि उसकी कंपनी की जो ग्रोथ है ऐसे चलती रहे, ऐसे ऐसे नहीं जाएगी, ऐसे जाएगी। तो इसका मतलब वो कंफर्ट जोन में उनको रख के अपना काम बढ़ाते हैं, एम्प्लाई को कंफर्ट जोन में रखते हैं। तो यदि हम, हमारे पास कंपनी नहीं, हमारे लिए कोई बंदा काम नहीं करता, तो हमें डेफिनेटली कंफर्ट जोन से बाहर ही आना पड़ेगा। कंफर्ट जोन से बाहर आओगे तो आपकी ग्रोथ होगी, यदि आप कंफर्ट जोन से बाहर नहीं आओगे तो आपकी ग्रोथ कम हो जाएगी, रुक भी सकती है, पीछे भी जा सकती है। आज के लिए इतना ही। ऐसी वीडियो आपके पास आती रहेंगी, आप ध्यान रखो। वीडियो को लाइक कर लो, शेयर कर दो, और यदि चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन भी दबा दो, ताकि इस तरीके की वीडियो आपके साथ आपसे मिस ना हो जाए। बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ आपके सामने होऊंगा। तब तक आप ये डिसाइड करो कि आपने सैलरी पे रहना है या कमीशन पे रहना है। सैलरी पे कमीशन पे एक बड़ा डिफरेंस और है। ये, ये बंदा जो सैलरीड पर्सन है, ये टाइम दे के काम करता है। मैंने नौ से पाँच टाइम दिया आपको, आप मेरे को कह दे रही हो। इसको पैसे जो हैं इसके टाइम के हिसाब से मिलेंगे, इसके जो पैसे हैं इसके रिजल्ट के हिसाब से मिलेंगे। इसलिए कमीशन वाला बंदा जो है कभी भी रिलैक्सेशन में नहीं आता, वो हमेशा चलता रहता है। हाँ, पैसे, खूब पैसे कमाने के बाद वो दस दिन कहीं हिली एरिया में चला गया, कहीं और चला गया घूमने, वहाँ जाके वो रिफ्रेश होके आता है। लेकिन आम रूटीन ज़िंदगी में वो बिल्कुल अपने गोल लेके चलता है ज़िंदगी में, बहुत ही बढ़िया तरीके से अपनी ज़िंदगी को सेट करके चलता है। आज के लिए इतने, बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ आपके सामने होऊंगा। आप अपना ध्यान रखें। Thank you very much.